बीबीसी दुनिया में आज देखिए, बांग्लादेश में चुनाव, भारत के लिए क्या मायने? बांग्लादेश में विपक्ष कर रहा है चुनाव का बहिष्कार। विपक्ष के गैर मौजूदगी के बीच कैसा होगा चुनाव? भारत की क्यों है इन चुनावों पर नजर? दिखाएंगे खास रिपोर्ट। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं सारिका सिंह। बांग्लादेश में होने वाले चुनाव की करेंगे बात, लेकिन पहले हेडलाइंस। गाजा में खान यूनिस से सटे अल-मवासी में इसराइली हमले में चौदह लोगों की मौत। पहले इस जगह को सुरक्षित करार दिया था इसराइल ने। इसराइल ने कहा, हमास के कई एंटी टैंक स्क्वाड को बनाया गया निशाना। America समेत कई पश्चिमी देशों ने हूती विद्रोहियों को दी चेतावनी, लाल सागर में जहाजों पर ना करें हमले। यूएन सुरक्षा परिषद ने भी हूती विद्रोहियों पर लगाया इलाके की स्थिरता और ग्लोबल फूड चेन को खतरे में डालने का आरोप। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर 9000 कैदियों को रिहा करने का म्यांमार की सैन्य सरकार ने दिया आदेश। राजनीतिक कैदियों की रिहाई को लेकर अभी नहीं जानकारी। मानवाधिकार समूहों के मुताबिक 2021 में सैन्य तख्ता पलट के बाद करीब 25,000 लोग हुए गिरफ्तार। जापान में राहत कर्मियों ने कहा, भूकंप के बाद अब जिंदा बचे लोगों की उम्मीद बहुत कम। सुजू और वाजीमा जैसे भूकंप प्रभावित शहरों में कई लोग दबे थे इमारतों के नीचे। भूकंप में कम से कम अठहत्तर लोगों की हुई मौत। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में होने वाले हैं आम चुनाव और भारत के अलावा America और चीन भी इस पर नजर बनाए हुए हैं। आखिर क्यों बांग्लादेश के ये चुनाव खास हैं? कवर स्टोरी में इसी के बाद। तो बांग्लादेश में कुछ ही दिनों में चुनाव हैं, लेकिन प्रमुख विपक्षी पार्टियों ने इन चुनाव में हिस्सा ना लेने का फैसला किया है। इसलिए मौजूदा प्रधानमंत्री Shekh Haseena का लगातार चौथी बार सत्ता हासिल करना महज औपचारिकता माना जा रहा है। विपक्ष ने आखिर ये क्यों किया है चुनाव का बहिष्कार, और क्या कहते हैं वहां के आम लोग, देखिए ये रिपोर्ट।
ट्रांसजेंडर अनवर इस्लाम रानी बांग्लादेश में होने जा रहे आम चुनाव के लिए प्रचार कर रही हैं, लेकिन ज्यादा हैरानी वाली बात यहाँ ये है कि अनवर इकलौती ऐसी हैं जिन्हें प्रचार करते देखा जा रहा है, जबकि बाकी उम्मीदवार इस चुनाव में कहीं नजर नहीं आ रहे।
केवल मैं ही चुनाव प्रचार कर रही हूँ और कोई अन्य दल प्रचार नहीं कर रहे हैं। इसका क्या मतलब है? क्या जीतने वालों के नाम पहले से ही शीर्ष पर मौजूद लोगों द्वारा चुन लिए गए हैं? अगर ये सच है तो हमें क्यों परेशान किया जा रहा है और इन सब में क्यों घसीटा जा रहा है?
ऐसे कई आरोप हैं कि चुनाव में धांधली हुई है।
पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया की बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी यानी बीएनपी ने कहा है कि वो चुनाव में हिस्सा नहीं लेगी। पार्टी नेताओं का कहना है कि वो चुनाव में भाग इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि उन्हें नहीं लगता कि अवामी लीग सरकार के रहते हुए चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होंगे।
নির্বাচনের আগেই যদি নির্বাচন।
जब चुनाव के नतीजे पहले से ही मालूम हों तो चुनाव का मतलब ही क्या रह जाता है। अवामी लीग ऐसे ही चुनाव करवा रही है जिसके नतीजे पहले से ही सभी को मालूम है। तो बीएनपी ऐसे चुनाव में अगर हिस्सा लेती है तो न सिर्फ ये बड़ी भूल होगी, बल्कि एक आत्मघाती कदम भी होगा।
हमने ये स्थिति नहीं बनाई है जिसमें पार्टियाँ चुनाव नहीं लड़ रही हैं। हम राजनीति को आगे ले जाना चाहते हैं और इस पर काम कर रहे हैं। अगर राजनीतिक दल इसमें भाग नहीं लेते तो चुनाव को निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता, लेकिन इस स्थिति के लिए हम जिम्मेदार नहीं हैं।
बांग्लादेश के चुनाव आयोग का कहना है कि आम चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष तरीके से कराए जाएँगे।
প্রতিদ্বন্দ্বিতা কতটা হবে সেটা এই মুহূর্তে বলা যাবে না।
हम ये नहीं बता सकते कि चुनाव में आखिर कितने उम्मीदवार होंगे, लेकिन हम ऐसा माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ लोग चुनाव लड़ें। हमें विश्वास है कि राजनीतिक दल चुनाव में भाग लेंगे और मतदाता अपना वोट डालने के लिए बाहर आएँगे।
গড়ে তুলব ইনশাল্লাহ
उम्मीद की जा रही है कि प्रधानमंत्री Shekh Haseena की अवामी लीग बिना किसी परेशानी के चुनाव जीत जाएगी। घोषणा पत्र जारी करते हुए उन्होंने बांग्लादेश को विकसित राष्ट्र बनाने का वादा किया।
আমরা জনগণের ভোটে নির্বাচিত হলে দু হাজার একচল্লিশ সালের মধ্যে বাংলাদেশকে ক্ষুধা দারিদ্র্যমুক্ত স্মার্ট সোনার বাংলা হিসেবে গড়ে তুলব ইনশাল্লাহ।
बांग्लादेश में आम चुनावों ने वैश्विक राय को बांट कर रख दिया है और America देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों की वकालत कर रहा है। हाल ही में पत्रकारों से बातचीत के दौरान अमरीकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि America बांग्लादेश के घटनाक्रम पर बारीकी से नज़र रख रहा है। अमरीकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने 23 अक्टूबर को वॉशिंगटन में एक नियमित ब्रीफिंग के दौरान संवाददाताओं से कहा, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों के लिए ये महत्वपूर्ण है कि सभी पक्ष शांतिपूर्ण ढंग से भाग ले सकें। हालाँकि रूस, चीन और भारत जैसे देशों ने अवामी लीग के नेतृत्व वाली सरकार पर भरोसा जताया है कि वो बांग्लादेश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराएगी। विपक्ष मुक्त चुनाव ने मतदाताओं को भी नाखुश कर दिया है। कई मतदाता वोट डालने के लिए पोलिंग बूथ पर नहीं जाना चाहते।
আমাদের মনে করেন যে ভোট দিলেও হইবে, না দিলেও হইবে।
भले ही हम वोट डालें या न डालें, वे सत्ता में आएँगे ही। उन्हें हमारे वोट की ज़रूरत नहीं है। मैं पेशे से एक ऑटो चालक हूँ और मेरे जैसे व्यक्ति को कब सम्मान मिलता है? जब चुनाव होता है। उम्मीदवार हमारे पास वोट मांगने आते हैं, लेकिन हम वोट देने में असमर्थ हैं।
मुझे लगता है कि अवामी लीग चुनाव जीतेगी। मैं इसलिए ऐसी उम्मीद कर रही हूँ क्योंकि हमने अवामी लीग की सरकार में बहुत तरक्की की है। कुछ कमियाँ हो सकती हैं, लेकिन हर अच्छे पक्ष का एक बुरा पक्ष भी होता है।
और आज दुनिया जिस बांग्लादेश को एक देश के तौर पर जानती है, उससे पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। मौजूदा बांग्लादेश साल 1971 में अस्तित्व में आया, जिसमें भारत की बड़ी भूमिका थी। लेकिन बाद में बांग्लादेश में 15 साल तक सैन्य शासन रहा। बांग्लादेश को लोकतंत्र के लिए काफ़ी जूझना पड़ा, जहाँ साल 1990 में लोकतंत्र बहाल हो पाया, लेकिन राजनीतिक अस्थिरता का साया फिर भी मंडराता रहा। बांग्लादेश की राजनीति में दो महिलाओं, Shekh Haseena और खालिदा जिया का दबदबा रहा है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद प्रधानमंत्री के तौर पर सत्ता की पूरी ताकत इन्हीं दोनों के हाथों में आती जाती रही है। मौजूदा प्रधानमंत्री Shekh Haseena लगातार चौथी बार पीएम पद के लिए इन चुनाव में शामिल है। और बांग्लादेश में हो रहे ये चुनाव मौजूदा हालात के लिहाज से क्यों महत्वपूर्ण है, भारत के लिए इन नतीजों के क्या मायने हो सकते हैं, इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए हमने बांग्लादेश में भारत के पूर्व हाई कमिश्नर वीना सीकरी से बात की।
भारत के लिए ये चुनाव जो है एक बांग्लादेश की अंदरूनी मामला है, ये उनका अंदरूनी मामला है, उनका एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है। और हम ये चाहते हैं कि बांग्लादेश में एक स्थिर सरकार रहे, वहाँ पे you know economic development हो और और डेमोक्रेसी वहाँ पे बनी रहे। हमारी तो यही ख्वाहिश है। और मैं ये कह रही हूँ कि इस बार बीएनपी ने पहली बार ये आरोप लगाया है, क्योंकि पिछले जो चुनाव हुए थे 2008-9 में हुए थे, 2014 में हुए थे, 2018-19 में हुए थे, कभी भारत का मुद्दा इलेक्शंस में था ही नहीं कभी। और ना ही तो भारत के ऊपर चर्चा होती थी और ना ही तो भारत के ऊपर कुछ आरोप लगता था। तो इस बार भी जैसे पहले भी भारत ने किया है, इस बार भी भारत ने बिल्कुल अपने तरफ से बिल्कुल खामोशी से जो हमारे बायलैटरल रिलेशंस हैं वो बने हैं, जो प्रोग्राम्स हैं वो, जो कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स हैं वो हुए जा रहे हैं, डिसीजंस लिए जा रहे हैं। भारत की जो कमिटमेंट है वो Bangladesh as an important neighbour, ये हमारी कमिटमेंट है।
और हमने वीना सीकरी से ये भी पूछा कि Shekh Haseena का कार्यकाल क्या भारत के साथ रिश्तों के लिहाज से बेहतर साबित हुआ?
Shekh Haseena के साथ हमारे भारत सरकार के बहुत अच्छे रिश्ते हैं। This is a part of India's neighbourhood first policy. और मैं कहती हूँ कि India भारत की जो नेबरहुड फर्स्ट विदेश नीति है उसका सबसे बड़ा अ, मिसाल आप बांग्लादेश में दे सकते हैं। कनेक्टिविटी हो या ट्रेड हो, अ, बिल्कुल फ्री ट्रेड उनको दिया हुआ है। Sheikh Hasina as prime minister of Bangladesh, ये उनके फॉरेन पॉलिसी के, उनके मैनिफेस्टो में ये सबसे बड़ा कॉर्नरस्टोन है कि वो चाहती हैं कि सबके साथ रिश्ते बने रहें, फ्रेंडशिप बने रहें। उनके नेतृत्व में ये बड़े अच्छे डेवलपमेंट हुए हैं और सिक्योरिटी इश्यूज के ऊपर भी वो ध्यान दे रहे हैं। आपको याद होगा कि पहले सिक्योरिटी इश्यूज की बड़ी प्रॉब्लम थी। मैं वहां पे थी हाई कमिश्नर, तो सिक्योरिटी की इशू सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट थी, क्योंकि ULFA, other north east insurgent groups एक बड़ी प्रॉब्लम थी और सीरियस प्रॉब्लम थी। जो टेररिस्ट अटैक्स India में होते थे उनका फुटप्रिंट कहाँ से आ रहा है हम देख रहे हैं। तो ये सब चीज़ें बिल्कुल अब नहीं हो रही हैं और उम्मीद है कि जो भी सरकार सात तारीख को चुनावों में जीत हासिल करेगी उन्हीं सरकार के साथ भारत के रिश्ते अच्छे बने रहेंगे।
और निर्वासन में रह रहे विपक्षी नेता तारिक रहमान ने कहा है कि नतीजे पहले से तय हैं ताकि Shekh Haseena सत्ता में बनी रहे। ईरान के केरमान शहर में बुधवार शाम को हुए धमाके में 80 से ज्यादा लोगों की मौत के बाद आज एक दिन का शोक घोषित किया गया है। इस हमले ने मध्य पूर्व के इलाके में तनाव को और बढ़ा दिया है। ये धमाके उस वक्त हुए जब ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड्स के कमांडर रहे कासिम सुलेमानी की मौत की चौथी बरसी पर श्रद्धांजलि देने के लिए सैकड़ों लोग उनके मजार के पास पहुंच रहे थे। बताया जा रहा है कि विस्फोटक दो बैग्स में रखे गए थे, जिसे किसी रिमोट डिवाइस के जरिए डेटोनेट किया गया। फिलहाल ये साफ नहीं है कि हमले किसने कराए, लेकिन ईरान ने इसराइल और America को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है। America ने इन आरोपों को गैर जिम्मेदाराना बयान करार दिया है। और ईरान के नेताओं ने इस हमले का बदला लेने की बात कही है। राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी ने इसे जघन्य और अमानवीय हरकत करार दिया है।
و به رژیم صهیونیستی هشدار میدم. تردید نکنید در این جنایت و جنایت هایی که مرتکب شدید هزینه خواهید داد که سخت پشیمان کننده خواهد بود.
और तुर्की और खाड़ी के कई देशों ने इन हमलों की निंदा की है। America ने इन हमलों में किसी तरह की भूमिका होने से इनकार किया है और कहा है कि इसराइल की भी भूमिका के फिलहाल कोई सबूत नहीं मिले हैं। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने भी हमले के दोषियों पर कार्रवाई करने की बात कही है, लेकिन आगे अब क्या हो सकता है ये समझाने की कोशिश कर रही हैं America में रह रही ईरान और मध्य पूर्व मामलों की जानकार प्रोफेसर सहर रजावी।
I think that we can expect
मुझे लगता है कि ईरान जवाबी कार्रवाई कर सकता है और इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि वहाँ के सुप्रीम लीडर और राष्ट्रपति ने इसराइल और America को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है। और ये बस गजा के कारण नहीं, बल्कि इसराइल और ईरान के बीच जारी तनाव और दूसरी चीजें भी हुई हैं। इसलिए मुझे लगता है कि निश्चित रूप से ईरान जवाब देगा और शायद आने वाले दिनों में इलाके में संघर्ष का दायरा बढ़ सकता है और मैं इसे लेकर बेहद चिंतित हूँ।
that could go much wider than it is now.
और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्यों ने यमन के हूती विद्रोहियों से कहा है कि वो लाल सागर यानी रेड सी में जहाज़ों पर हमले बंद करें। इन सदस्यों ने आरोप लगाया है कि इस तरह के हमलों की वजह से इलाके में शांति और दुनिया भर में खाने पीने की चीज़ों की आपूर्ति प्रभावित हो रही है। लाल सागर दुनिया के लिए एक अहम शिपिंग रूट है। America, ब्रिटेन समेत कई देशों ने कुछ वक्त पहले एक बयान जारी कर ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों को चेतावनी दी थी कि अगर उनकी कार्रवाई से जान माल को खतरा जारी रहा तो उन्हें गंभीर नतीजे भुगतने होंगे। बुधवार को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक हुई, जिसमें America ने इसे लेकर वैश्विक स्तर पर कदम उठाने पर जोर दिया।
उसने इन हमलों में ईरान की भूमिका होने के भी आरोप लगाया। उधर रूस ने कहा है कि गजा में इसराइल और हमास के बीच संघर्ष के कारण ये हो रहा है। उसने America पर सीज फायर का समर्थन न करने का आरोप लगाया। हुथी विद्रोही सात अक्टूबर के हमले के बाद से ही हमास का खुलकर समर्थन कर रहे हैं। और इस संवेदनशील इलाके में जहाज़ों पर हमले और पश्चिमी देशों की जवाबी कार्रवाई की आशंका ने इलाके में तनाव को बढ़ा दिया है। इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं बीबीसी संवाददाता जेम्स लैंडेल।
Since November,
पिछले साल नवंबर से ही ईरान समर्थित यमन के हुथी लड़ाके लाल सागर में कमर्शियल जहाज़ों पर हमले कर रहे हैं। करीब 20 बार इस तरह के हमले हो चुके हैं। वो दावा करते हैं कि हमले का शिकार हुए जहाज़ का संबंध इसराइल से है, हालाँकि कई बार उनके दावे झूठे होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय उन्हें ऐसा नहीं करने की चेतावनी दे रहा है। America और ब्रिटेन के युद्धपोतों ने कई बार मिसाइल्स को मार भी गिराया है। जहाज़ों की हिफाजत के लिए नौसैनिक गठबंधन तक बनाया गया है, लेकिन अब तक इसका कुछ खास फायदा होता नहीं दिख रहा। हमले जारी हैं, इसलिए अब America और ब्रिटेन समेत 12 देशों ने आधिकारिक रूप से हुथी विद्रोहियों को चेतावनी दी है कि इस तरह के हमले अगर जारी रहे तो उन्हें इसका अंजाम भुगतना होगा। इसका मतलब निकाला जा रहा है कि ये देश कई ऐसे ठिकानों पर सैनिक कार्रवाई कर सकते हैं जहां मिसाइलों को रखा जाता है और जहां से इन मिसाइलों को लॉन्च किया जाता है। इसके बाद चिंताएं और बढ़ गई हैं क्योंकि दुनिया का 15 फीसद व्यापार लाल सागर के जरिए होता है। कई जहाज़ और ऑयल कंटेनर्स पहले ही हमलों की आशंका की वजह से साउथ अफ्रीका के रास्ते से गुजर रहे हैं। डर ये है कि इन चीज़ों से ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बढ़ जाएगा।
widespread condemnation,
एक चीज़ जो अब तक साफ नहीं है कि अगर यमन में हुथी ठिकानों पर पश्चिमी देश हवाई हमले करते हैं तो क्या ईरान इसके खिलाफ जवाबी कार्रवाई करेगा।
Western airstrikes against.
और डर जताया जा रहा है कि रेड सी में इसी तरह हमले जारी रहे तो दुनिया भर को इसका आर्थिक नुकसान भुगतना पड़ेगा। और बात वेल्स की, जहां फिक्र हो रही है कीड़ों को लेकर, क्योंकि वहां इनकी संख्या घट रही है, लेकिन इनकी संख्या बढ़ाने के साथ इन प्रजातियों के इलाकों को मैप करके इनके संरक्षण की कोशिश भी हो रही है। वेल्स दुनिया का पहला ऐसा देश है जहां ऐसा किया जा रहा है। विशेषज्ञों ने पांच सालों तक कीड़ों से जुड़े रिकॉर्ड्स को देखा, फिर इस प्रोजेक्ट के लिए सत्रह जगहों को चिन्हित किया। देखिए बीबीसी संवाददाता स्टीफान मैसेंजर की ये रिपोर्ट।
वेल्स में कीड़ों की कुछ लुप्तप्राय प्रजातियां रहती हैं, जैसे कि ये फैन राफ्ट स्पाइडर, जो ब्रिटेन में पाई जाने वाली बड़ी मकड़ियों में से एक है और ये मुट्ठी भर जगहों पर मिलती है। उन जगहों में से एक है क्रमलिन बॉग, जो स्वानसी के पास है।
They're amazing spiders.
ये कमाल की मकड़ियाँ हैं। ये सेमी एक्वेटिक होती हैं तो ये पानी पर शिकार करती हैं। इनकी टांगें बहुत सेंसिटिव होती हैं और इनके बाल किसी भी हरकत को पकड़ लेते हैं। अगर कोई कीड़ा पानी में गिर जाए तो ये उसे भागकर पकड़ लेती हैं। कुछ तो टेडपोल्स को ले जाती हैं और कुछ तो छोटी मछलियाँ भी ले जाती हैं।
पूरे वेल्स में सत्रह ऐसी जगहें हैं जो कीड़ों के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट हैं और इन्हें अब एक चैरिटी संस्था बग लाइफ ने मैप किया है। कुल मिलाकर 10,800 से ज्यादा प्रजातियों की पहचान की गई है, जिनमें से साढ़े तीन सौ से ज्यादा को संरक्षित करने के बारे में सोचा जा रहा है। वेल्स के कुछ दुर्लभ कीड़ों में शामिल है क्लिफ मेसन मधुमक्खी, जो क्लीन पेनिनसुला के दो इलाकों में दिखती है, और scarce yellow sally stone fly Dee नदी में मिलती है। यहाँ क्रमलिन में ये दलदल पाँच सालों के लिए बने पीटलैंड रेस्टोरेशन प्रोजेक्ट का हिस्सा है, जिसे नेचुरल रिसोर्सेज वेल्स चलाती है।
There are a number of interventions that we as a
इस प्रोजेक्ट के तहत हम कई चीज़ों पर काम करेंगे, जिसमें बड़े पैमाने पर हम ज़मीन के अंदर और बाहर पानी की हलचल को लेकर काम करेंगे और तेज़ी से फैलने वाले पौधों को भी हटाएँगे ताकि हम पिटलैंड की सेहत को सुधार सकें, जहाँ कई सारी गजब की प्रजातियाँ रहती हैं, जैसे कि फैन राफ्ट स्पाइडर।
इंग्लैंड और स्कॉटलैंड में भी कीड़ों को लेकर महत्वपूर्ण इलाकों को मैप करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। ये काम उन सभी वॉलंटियर्स के काम पर रोशनी डालेगा जो हर मौसम में इन कीड़ों के लिए काम करते हैं।
They input.
सारी जानकारियाँ डेटाबेस में डलती हैं तो अब हमारे पास काफ़ी विस्तृत जानकारी है, जैसे कि ब्रिटिश आइल्स में थी, जो संरक्षण के वक्त काफ़ी मददगार साबित हुई। पर उससे भी ज़्यादा ज़रूरी हम ये बताने की स्थिति में होंगे कि जलवायु परिवर्तन की वजह से क्या कुछ बदल रहा है।
कुल मिलाकर वेल्स में कीड़ों की संख्या चिंताजनक रूप से घट रही है। उम्मीद है कि ये मैप्स इन कीड़ों की संख्या बढ़ाने की दिशा में मददगार साबित होंगे।
और कार्यक्रम कैसा लगा ये बताने के लिए आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी सारिका पर। बीबीसी दुनिया में फिलहाल इतना ही।